हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि शब्द क्या है और वाक्य क्या है। पिछली वीडियो में हमने वर्ण के बारे में पढ़ा था कि वर्ण क्या है और वर्णमाला क्या है। वर्ण वर्ण से बनता है शब्द और शब्द से बनता है वाक्य। अब इन तीनों के लिए सबसे जो बात है वो है इनको सही क्रम में लिखना। सबसे पहले हम शब्द की परिभाषा जानते हैं। जब दो या दो से अधिक वर्ण सार्थक क्रम में जोड़े जाते हैं तो उसे शब्द कहते हैं। जैसे नीचे आप देख सकते हैं कि वर्ण दिए गए हैं, उन्हीं वर्णों को अगर हम सार्थक क्रम में जोड़ते हैं तो हमारा शब्द बनता है लड़की, और उन्हीं को अगर हम इधर उधर करके जोड़ते हैं तो शब्द बनता है कीलड़। तो इस हिसाब से अर्थ के आधार पर शब्द दो प्रकार के होते हैं, सार्थक शब्द और निरर्थक शब्द। जिन शब्दों का अर्थ निकलता है वह सार्थक शब्द कहलाते हैं और जिनका कोई अर्थ नहीं निकलता वह निरर्थक शब्द कहलाते हैं। चलिए अब वाक्य के बारे में जानते हैं। वाक्य, जिस प्रकार वर्णों का सार्थक समूह शब्द है उसी प्रकार शब्दों का सार्थक समूह वाक्य कहलाता है। जैसे राम बाजार जाता है, है बाजार राम जाता। अब इन दोनों वाक्यों को अगर हम पढ़ें तो एक में हम उसे समझ पा रहे हैं और दूसरे में हम नहीं समझ पा रहे। एक सार्थक वाक्य है और दूसरा निरर्थक। अब वाक्य की परिभाषा क्या है? शब्दों का सार्थक समूह ही वाक्य कहलाता है। वाक्य के दो अंग होते हैं बेटा, अंग होते हैं, प्रकार नहीं। कौन कौन से? उद्देश्य और विधेय, जो आपने इंग्लिश में भी किए होंगे, subject and predicate, parts of sentence. जैसे राम पुस्तक पढ़ता है, अब इसमें राम क्या है? वो उद्देश्य है और पुस्तक पढ़ता है विधेय है। जिसके संबंध में कुछ कहा जाता है अर्थात जो करता है उसे उद्देश्य कहा जाता है, और वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो कहा जाता है वह विधेय कहलाता है। उद्देश्य वाक्य के आरंभ में आता है और विधेय वाक्य के अंत में आता है। तो चलिए हम जानें कि हमने क्या सीखा। वर्ण निश्चित क्रम में मिलकर अर्थपूर्ण शब्द बनाते हैं, शब्द निश्चित क्रम में मिलकर अर्थपूर्ण वाक्य बनाते हैं, वाक्यों के मेल से भाषा बनती है। वाक्य भाषा का महत्वपूर्ण अंग है क्योंकि बातचीत वाक्यों से ही होती है। धन्यवाद।